Hello student, कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है कि सबका मराठी का पेपर अच्छा गया होगा और सभी लोग इंग्लिश का पेपर की तैयारी कर रहे होंगे। इससे पहले मैंने ग्रामर का वीडियो बनाया था, अगर आपने वो नहीं देखा होगा तो ज़रूर उसको देख लो, ठीक है। सारे ग्रामर के वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। verbal to non verbal के बहुत सारे मैंने क्वेश्चन बताए हैं, किस तरह से लिखना है, ट्री डायग्राम कैसे बनाना है, वेब चार्ट कैसे बनाना है, pie diagram कैसे बनाना है, सारी चीज़ें मैंने बता दिया है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो के, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। और पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम को जाना पड़ेगा। टेलीग्राम पे मैंने पीडीएफ डाउनलोड वहाँ पे अपलोड कर दिया है, जिसके अंदर ग्रामर का पीडीएफ मिल जाएगा आपको, ठीक है। और आपको मालूम है कि आज हम लोग देखने वाले हैं एक्सपांड द थीम, ठीक है। राइटिंग स्किल के अंदर एक्सपांड द थीम जो है वो पार्ट है क्रिएटिव राइटिंग का। और आपको ये भी पता होगा कि एक्सपांड द थीम लिखना रहता है या फिर आपको report writing लिखना रहता है, ठीक है। report writing थोड़ा सा ज़्यादा उसके अंदर जैसे कि पास में लिखना रहता है, पैजू में चलना रहता है, थोड़ा कंफ्यूज बहुत ज़्यादा कर देता है, तो उसमें गलती होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं और क्या टॉपिक देगा ये भी पता नहीं रहता अक्सर, ठीक है। तो इस हिसाब से थोड़ा सा मुश्किल पड़ जाता है, बट जिन लोगों को report writing की आदत है वो रिपोर्ट ही लिखे, और जो एक्सपांडेड थीम चाहते हैं तो वो एक्सपांडेड थीम पर ही अपना मेहनत करें, ठीक है। चलो देखते हैं कि एक्सपांडेड थीम कैसे लिखना है। पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है बेटा, अगर <clears throat> पाँच मार्क्स का पाँच मार्क्स का ये क्वेश्चन रहता है बच्चों, थोड़ा सा अगर हम लोग मेहनत करें तो आसानी से हम लोगों को पाँच में से चार मार्क्स या साढ़े चार मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो पाँच मार्क्स तो सबको नहीं दिया जाता क्योंकि ये जो है लिटरेचर है, है ना, इंग्लिश जो एक लैंग्वेज है और लैंग्वेज के पेपर के अंदर पूरा मार्क्स कभी भी नहीं दिया जाता, वो आपका कुछ ना कुछ काट दिया जाएगा, ठीक है। तो कुछ चीज़ें देख लेते हैं क्या क्या है इसके अंदर इंपॉर्टेंट हमारे लिए। How to attempt the question, question को हमें कैसे अटेम्प्ट करना है ये हमें मालूम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखिए, सारी चीज़ें समझेगा। इस एग्जाम्पल मैंने लाया है और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी लाया है, वो भी आपको बताऊंगा क्या क्या करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। इन दिस क्वेश्चन अ प्रोवर्ब, ठीक है, प्रोवर्ब, मैक्सिम, कोटेशन या स्लोगन। स्लोगन का बोल रहा है, इसके अलावा इडियम रहता है वो भी यूज कर सकता है आपका। Will be given to you, you are expected to expand the theme, यानी कि आइडिया। एक्सपांड थीम का मतलब क्या होगा, एक आइडिया उसके ऊपर अपना पेश करना, अपने आप को बताना है कि भाई मैं क्या सोचता हूँ इसके ऊपर, ठीक है। तो अब उसको ब्रीफली बताना है with the help of the short explanation, short explanation के साथ एंड एग्जाम्पल्स। साथ में क्या बोला, एग्जाम्पल भी देना है आपको। ये देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या बोल रहा है, एग्जाम्पल भी अपने को रखना है साथ में। एक्सप्लेन तो करना है बट एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करना है। The expansion of a theme should have a proper beginning. Beginning आपका बहुत प्रॉपर होना चाहिए बच्चों, ये ध्यान रखिए। बिगिनिंग आपका शानदार होना चाहिए, बेहतर बिगिनिंग होना चाहिए, कुछ भी अटपटांग उल्टा सीधा बिगिनिंग नहीं करना है आपको, ठीक है। और एंडिंग, एंडिंग भी वैसे ही होना चाहिए, जैसे बिगिनिंग अच्छा वैसे एंडिंग भी अच्छा। Idea should flow effortlessly. Idea जो होगा इतना बेहतर होगा आपका कि किसी भी टीचर को समझने में प्रॉब्लम ना हो, बस वो पढ़े तो समझ में आ रहा है वाह क्या प्यारा प्यारा चीज़ लिखा हुआ है, ज़रा भी उसको समझने में कंफ्यूजन ना हो। तो आपकी राइटिंग जो होगी, आपका ग्रामर होगा बहुत सरल होगा, बहुत सादा होगा, ठीक है। एक बार पढ़ते पढ़ते पूरा समझ में आ गया, जरा भी सोचना नहीं पड़ा अरे क्या लिख रहा बंदा, अरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, भूल भुलैया जैसा पूरा घुमा मत देना गोल गोल। आपको सरल जबान में, आसान जबान में, ईजी लैंग्वेज में लिखना है जो भी आपका आइडिया है। क्लियर।
आ, कितने लाइन में लिखना है, आ, क्या बोला है, दो से तीन शॉर्ट पैसेज पैराग्राफ में लिखना है। कितने पैराग्राफ में लिखना है आपको, यहाँ पे दो से तीन पैराग्राफ में लिखना है, ये आपको ध्यान रखना है। और एज इंस्ट्रक्टेड, तो दो से तीन पैराग्राफ में लिखने की कोशिश करना आप लोग, क्लियर। और आगे क्या, always give a title and beginning, begin properly. Title हमें हमेशा देना है, देखो टाइटल का ध्यान रखना, टाइटल देना जरूरी है, और बिगिन प्रॉपरली करना, मुनासिब ढंग से हमको क्या करना है, शुरुआत करना है, ठीक है। तो इसके ऊपर अच्छे से प्रैक्टिस आपको करना है। आप देख लेते हैं मार्क कहाँ मिलता है, तो टाइटल और बिगिनिंग के ऊपर, यानी कि टाइटल ही पे एक तरह से देखा जाए तो वन मार्क्स मिलता है, वन मार्क्स टाइटल पे मिलता है आपका। पहले टाइटल देखा, वहां पे एक मार्क्स टीचर दे देगा, जो एग्जामिनर आपको दे देगा। वोकैबुलरी, ग्रामर, वोकैबुलरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे नज़र में ग्रामर, ग्रामर मिस्टेक्स होता है तो वहीं पे मार्क्स आपका कटता है। वोकैबुलरी उतना चेक नहीं किया जाता, बस दिया है बगैर उतना चेक नहीं किया जाता, ठीक है। Appropriate points, appropriate points, point एक सीक्वेंस में होना चाहिए, कुछ भी आगे पीछे उल्टा सीधा नहीं लिखना चाहिए, कभी इधर भाग रहे हो कभी उधर भाग रहे हो, नहीं, एक सीक्वेंस में, एक शुरुआत बेहतर करो, बीच में एक बेहतर पॉइंट लिखो, लास्ट में एक बेहतर पॉइंट करो, एंडिंग में एक बेहतर होना चाहिए। लॉजिकल ऑर्डर, देखो वही आ गया ना जो मैं बोला, लॉजिकल ऑर्डर यानी एक सीक्वेंस में होना चाहिए। अप्रोप्रिएट पॉइंट्स हो गया। कंक्लूजन, कंक्लूजन एक बेहतर होना चाहिए, एंडिंग एक बेहतर होना चाहिए एक मैसेज के साथ, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको रखना है। और स्पेलिंग मिस्टेक मत करना, स्पेलिंग मिस्टेक पे ही मार्क्स करता है। वोकैबुलरी उतनी देखे नहीं जाते, ग्रामर देखा जाता है, स्पेलिंग देखा जाता है, आपका हेडिंग क्या है और आप लिख क्या रहे हो, क्या समझाना चाहते हो, बस इतना अगर आपने बेहतर ढंग से लिख दिया दैट इज इनफ। अब देखो क्या पॉइंट और है आपको जहन में रखना चाहिए। देखो कई टॉपिक होते हैं, कई बोले तो कई ज़्यादा टॉपिक होते हैं जो उसके ऊपर आपको लिखना रहता है। तो मैं यही बोलूँगा कि एक, एक टॉपिक मैं ले रहा हूँ, उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर इस, कुछ एग्जाम्पल भी बताऊंगा जिसके जरिए आप समझ सकते हो और एग्जाम में लिख सकते हो, ठीक है। चलो यहाँ पे क्या दिया, अब bad workman blames his tools. अब यहाँ पे दे दिया अपने को, अपने को लिखना है कि अब बैड वर्कमैन जो होता है वो अपने टूल्स पर, जो उसका औजार है उसके ऊपर इल्जाम लगाता है, यानी उसके अपने निकम्मेपन पर कुछ नहीं बोलता है। कुछ भी हुआ तो बोलेगा अरे यार ये मेरा जो सामान था ना, ये जो मेरा फावड़ा था ना, ये मेरा जो क्या बोलते हो खोदने वाला जो सामान है ना वही बेकार था, ये मेरा मशीन है ना वही बेकार था, मैं तो मेहनत किया। वो अपने अंदर झांक कर नहीं देखता, अपने गिरेबान में झांक कर नहीं देखता। यही है इस पॉइंट का मतलब, ठीक है, समझ में आया। तो चलो देखते हैं यहाँ पे क्या दिया। तो शुरू स्टार्टिंग जो अच्छा करना है, पहले टाइटल देने का, टाइटल आपने ढंग का दे दिया है ना, जो दिया वही टाइटल रहेगा आपका। टाइटल आपने दे दिया और टाइटल पे आपको एक मार्क्स मिल गया। अब यहां पे लिखा है when a workman does not have the skills for a particular job, है ना, तो एक वर्कमैन है जो पार्टिकुलर जॉब में स्किल नहीं रखता है और does not use his skill in the right way, या फिर उसका जो स्किल है उसको प्रॉपरली यूज नहीं करता है, बेढंगे तरीके से इस्तेमाल कर रहा है, वो अपनी स्किल अंडर जो इनर स्किल है उसको सही तौर से समझता नहीं है, He fails, he then blames the tools that he has, और वो नाकाम हो जाता है, वो फेल हो जाता है। तो इल्ज़ाम किस पे लगाता है? वो ब्लेम करता है अपने टूल्स के ऊपर, यार मेरे पास सही चीज़ें नहीं मिली। टूल्स का मतलब ये आम ज़िंदगी में, आम लाइफ में ये बोल सकते हैं, यार मुझे प्रॉपर सोर्सेस नहीं मिल पाया, यार मुझे मटेरियल नहीं मिल पाया। जैसे आप लोग बोलते हो यार चीज़ें तो ठीक थी, अच्छी थी, बट यार मुझे मेरा सेंटर गलत जगह लग गया, ठीक है, मेरा सेंटर गलत जगह लग गया, यार मुझे टाइम सही नहीं मिला। ये सब टाइम पे इल्ज़ाम लगा रहे हो यार, अपने ऊपर वो अपने बारे में सोचो, यार मुझे इतना टाइम मिला तो मैंने स्टडी नहीं किया, मेरे पास 3 से 4-4 महीना बचे हुए थे, मैंने स्टडी नहीं किया। तो हम अपने ऊपर नहीं सोचते, हम क्या देते हैं, टाइम को इल्ज़ाम दे देते हैं, ठीक है, और सेंटर को इल्ज़ाम दे देते हैं, हम पेपर को इल्ज़ाम दे देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें पे नहीं करना, यही हमारा जो है टूल्स है जिस पे हम इल्ज़ाम देते हैं। तो वही चीज़ को समझाया, तो जो मैं, मैंने खुद बोल दिया एग्जाम्पल के तौर पर, ये चीज़ें भी आप लिख सकते हो एग्जाम के अंदर अगर आए तो, ठीक है, अगर ये क्वेश्चन आ गया तो। Take the responsibility for his failure, और हम लोग अपने फेलर का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते, अपनी नाकामियाँ को जो हमने सही वक्त पे इस्तेमाल नहीं किया उसको, उसको इल्ज़ाम नहीं देते। This is applicable in all spheres of life, जहां पे देखो यह बोल दिया ना, this is applicable all spheres of life, जिंदगी के हर लाइन में हर जगह हम इसको बोल सकते हैं, इसका एग्जाम्पल दे सकते हैं। A person who is a really talented and good at his job will know how to use opportunities and his disposal, ठीक है, even if these opportunities are not very good, अगर अपॉर्चुनिटीज वो उतनी अच्छे नहीं है फिर भी क्या बोल रहा है, he makes the best use of them, तो भी वो क्या करता है, उस अपॉर्चुनिटीज का बेहतरीन इस्तेमाल करता है और अपने लाइफ में सक्सेस हो जाता है, ठीक है। तो शुरू में हमको पूरा क्या करना है, पहले पैसेज के अंदर उस जो वर्ब है, है ना, प्रोवर्ब है या इडियम है या कोट्स है, उसका मतलब समझा देने का है, उसका मतलब क्या है एग्जैक्टली। सेकंड में डेली लाइफ में उसकी एग्जाम्पल क्या हो सकती है वो बेहतर ढंग से हमको समझाने की कोशिश करना है। फिर लास्ट में क्या करना है, it does not matter what tools we have, आखिरी में एक मैसेज के साथ लोगों को समझाते हुए एक मैसेज देने का, भाई हमारे पास इट डज नॉट मैटर, ये मैटर नहीं करता, व्हाट टूल्स वी हैव, हमारे पास क्या टूल्स है ये जरा भी मैटर नहीं करता, हमारे पास क्या सोर्स है, क्या मटेरियल है, ये मेहनत, ये मैटर नहीं करता। What matters is the way we use them, matter तो ये करता है कि हम उसका इस्तेमाल किस तरह से करते हैं, ठीक है। The use we make of our opportunities, for doesn't does not everyone know that a bad dancer blame the floor, ठीक है। तो यही मैसेज था, लास्ट में एक मैसेज दे देने का, भाई हम लोगों को क्या करना है, क्या सोचना है इसके ऊपर और क्या सबक हासिल करना है, हमारा रिजल्ट क्या है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से पॉइंट्स लेना है। आगे बढ़ता हूँ, कुछ पॉइंट, अ, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है, जैसे कि ऑनेस्टी जो है इज द बेस्ट पॉलिसी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी तक एग्जाम में नहीं पूछा है, तो इसको आप इंपॉर्टेंट के हिसाब से ले सकते हो।
दूसरा जो हम लोग ले लेंगे India a land of diversity, ठीक है, इसको भी ले सकते हो, जो आपका क्वेश्चन बैंक में पूछा गया है, ठीक है, ये दोनों क्वेश्चन बैंक से लिया है मैंने। तीसरा वाला क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगा, time and tide wait for no man, है ना, टाइम और टाइड के ऊपर लिख सकते हो, वक्त किसी का इंतजार नहीं करता, इस पर भी लिख सकते हो। अब तीन पॉइंट है और तीन अलग से मैं क्या करूंगा, पीडीएफ बना के आपका जो telegram channel है, यानी कि हमारा जो telegram channel है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो जाइए ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे मैं अपलोड कर दूंगा थ्री इंपॉर्टेंट्स और जो क्वेश्चन है उसको पीडीएफ फाइल में, उसको भी आप पढ़ लेना, इन तीन टॉपिक को भी आप पढ़ लेना। अब याद कैसे रखें ये भी इंपॉर्टेंट है, तो आपको रट्टा नहीं मारना है, आपको सरसरी तौर पे एक बार हल्का सा नज़र दौड़ा के पढ़ लेना है, बस उसका कॉन्सेप्ट क्या आपको समझ में आ जाना चाहिए। तो पाँच छः कॉन्सेप्ट है, सात या सात आठ कॉन्सेप्ट आप एक तरह से सरसरी तौर पे पढ़ लो, रटना नहीं है, सरसरी तौर पे पढ़ लेना है। एग्जाम में क्या करना है, बस थोड़ा सा पॉइंट आपको याद रहेगा तो आप लिख लोगे, बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं है। दस बारह लाइन लिख दिया, दैट इज इनफ। क्लियर हो गया सबको? मेरे आ, मुझे उम्मीद है कि सबको समझ में आ गया होगा क्या लिखना है, कैसे लिखना है। तो आपको क्या करना है, जो तीन पॉइंट मैं यहाँ पे दिया हूँ और तीन जो पीडीएफ मैंने अपलोड कर दिया है किस पे, telegram channel पे, आपको जाके डाउनलोड कर लेना, उसको एक सरसरी नज़र में पढ़ लेना है और सारी चीज़ें हल्का हल्का याद रखना है। एग्जाम में बस आए तो कुछ पॉइंट आपको याद रहेंगी, बस उसके ऊपर लिख देना। अब ऐसा कुछ नया आ जाएगा तो आप लिख नहीं पाओगे, ठीक है, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, बट एक बार सरसरी पढ़े रहोगे तो आपको फ़ौरन क्लिक कर जाएगा दिमाग के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको थोड़ा सा परफेक्ट कर लेना, आसानी से आपको पाँच मार्क्स मिल जाएंगे। आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।